Kindly subscribe the channel and hit the bell icon to get regular updates. Thank you.
Good morning my dear student.
अब हम पढ़ेंगे लेसन टू वर्ण विचार।
तो आज हम पढ़ेंगे वर्ण विचार। तो देखिए, आपके में लिखा है, मोर नाच रहा है। इस वाक्य में चार शब्द हैं। ये चार शब्द अनेक ध्वनियों से बने हैं। मा, ओ, र, आ, नाच, न, आ, च, आ, रहा, र, ह, आ आ, है, ह, ए। ये ध्वनियाँ ही वर्ण कहलाती। ध्वनियाँ वास्तव में मुंह में उत्पन्न होती हैं और हम भाषा से उनके लिए कुछ निश्चित चिन्हों का प्रयोग करते हैं। ध्वनियों के चिन्ह ही वर्ण कहलाते हैं। अब जैसा कि आप देखें, नीचे इसकी डेफिनेशन है, वह मूल ध्वनि जिसके और खंड ना हो सके वर्ण कहलाती, जैसे आ, ई, म, न आदि। अब वर्णमाला किसे कहते हैं? किसी भाषा के वर्णों के क्रमबद्ध और व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। उसके बाद आप आते हैं वर्णमाला में हिंदी की एक वर्णमाला। उच्चारण के आधार पर हिंदी वर्णमाला के दो भाग किए जा सकते हैं। पहला होता है स्वर। देखिए लिखा हुआ है स्वर। जिन वर्णों के उच्चारण में श्वास वायु बिना किसी बाधा के मुख से बाहर निकलती तथा जिन उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं ली जाती है वह स्वर कहलाते हैं। इनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता है।
स्वर के भेद कितने होते हैं? तो देखिए, स्वर के भेद होते हैं क, ख, ग, समय के आधार, उच्चारण का आधार और उच्चारण के स्थान का आधार। समय के आधार पर स्वर भेद, उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। ह्रस्व स्वर कौन से होते हैं? जिन स्वरों के उच्चारण में केवल एक मात्रा का समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं, जैसे कि आ, ई, उ, र। दीर्घ स्वर जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वरों से दुगना समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं, जैसे आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। प्लुप्त स्वर, प्लुप्त स्वर के ह्रस्व स्वर के तीन गुना उससे भी अधिक समय लगता है, जैसे कि आप जो शब्द बुलाते हैं ओम, हरि, सुनो आदि। उच्चारण के आधार पर स्वर भेद कितने होते हैं? उच्चारण के आधार पर स्वर भेदों में स्वरों के भेद होते हैं निरनुनासिक स्वर और अनुनासिक। निरनुनासिक में क्या होता है? जब स्वरों का उच्चारण केवल मुख से होता है उन्हें निरनुनासिक स्वर कहते हैं, जैसे आ, आ, ई, उ, उ, ए, ऐ, ओ, औ। अनुनासिक, जब स्वरों का उच्चारण मुख नाक दोनों से होता है उन्हें अनुनासिक कहते हैं, जैसे अंग, आहा, ई, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ। अर्थात इन स्वरों को लिखने के लिए इन पर अनुनासिकता का चिन्ह चंद्र बिंदु लगाया जाता है, लेकिन यदि मात्रा में शिरोरेखा के ऊपर लगती है तो चंद्र बिंदु को बिंदु के रूप में ही लिखा जाता है, जैसे मैं, है, नहीं, गोद आदि। ठीक है बच्चों, अब उच्चारण स्थान के आधार पर स्वर भेद किसी वर्ण के उच्चारण में जिस अंग का मुख्य योगदान होता है उसे उस वर्ण का उच्चारण स्थान कहते हैं। जिन वर्णों के उच्चारण में स्वरों की सहायता ली जाती है, जिनके उच्चारण में श्वास वायु रुकावट के साथ मुख से बाहर आती है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। व्यंजन के भेद तो देखिए नीचे लिखा है, व्यंजन के भेद चार मुख्य आधार: स्पर्श का आधार, उच्चारण स्थान पर आधार, श्वास वायु की मात्रा का आधार, स्वतंत्र कंपन पर आधार। स्पर्श के आधार पर व्यंजन ये मुख्य अंगों से स्पर्श के आधार पर व्यंजनों के मुख्य तीन भागों में बांटा गया है। पहला स्पर्श व्यंजन, दूसरा अंतस्था और तीसरा ऊष्म व्यंजन।
ऊष्म व्यंजन में आप देखिए लिखा हुआ है, जिन व्यंजनों के उच्चारण के समय मुख से निकलने वाली वायु रगड़ खाकर ऊष्म हो जाती है, उसे ऊष्म व्यंजन कहते हैं। स्पर्श व्यंजन में जो व्यंजन मुख के विभिन्न अंगों के पारस्परिक स्पर्श से बोले जाते हैं, वो स्पर्श व्यंजन होते हैं और मुख्य स्पर्श बंधार पर व्यंजनों के मुख्य तीन रूप हो जाते हैं, ठीक है? अब उच्चारण के स्थान पर आधार व्यंजन भेद। उच्चारण स्थानों के आधार पर व्यंजनों के अनेक भेद हैं। इन भेदों का संक्षिप्त है कंठ, तालत्य, मूर्धन्य, दंत, ओष्ठ, नासिक के दंतष्ट। जिन वर्णों का उच्चारण कंठ से होता है उन्हें कंठ कहते हैं। जिनका उच्चारण तालु से होता है वो तालव्य होते हैं। जिनका मूर्धा से होता है वो मूर्धन्य होते हैं। जिनका दांतों से होता है वो दंत होते हैं। जिनका ओष्ठ से होता है वो ओष्ठ होते हैं। जिनका नासिका से वो नासिक। जिन वर्णों का उच्चारण दांत से होता है वो दंतष्ट कहे जाते हैं। अर्थात सांस वायु की मात्रा के आधार पर व्यंजन भेद होते हैं दो प्रकार के, एक अल्पप्राण, दूसरा महाप्राण। अल्पप्राण, जिन व्यंजनों के उच्चारण में श्वास वायु कम मात्रा में बाहर निकलती है उन्हें अल्पप्राण कहते हैं। और महाप्राण में क्या होता है, जिसमें व्यंजन वर्णों के उच्चारण में श्वास वायु अधिक मात्रा से बाहर आती है उसको महाप्राण व्यंजन कहते हैं। स्वतंत्र कंपन के आधार पर व्यंजनों के दो भेद हैं, एक पहला है अघोष और दूसरा है घोष। अघोष में जिन व्यंजन के वर्णों में उच्चारण केवल सांस का प्रयोग होता है और स्वतंत्र कंपन नहीं होता उन्हें अघोष व्यंजन कहते हैं। और जिन व्यंजनों के उच्चारण में स्वतंत्र कंपन होता है उन्हें घोष व्यंजन कहते हैं।
वर्ण विच्छेद। वर्ण विच्छेदों में क्या होता है? शब्दों की उनकी ध्वनियां वर्णों में तोड़कर लिखना वर्ण विच्छेद कहलाता है।
वर्ण संयोजन क्या होता है? शब्दों के वर्ण विच्छेद के वर्णों को मिलाकर उनके शब्द बनाने की प्रक्रिया को वर्ण संयोजन कहते हैं। जैसे श, उ, ध, ध, अ, यानी कि हो गया शुद्ध। इसी तरह से अनुदाहरण भी दिए गए हैं। बच्चों, आज का ये चैप्टर आपका यहीं से सेकंड फिनिश होता है। Thank you so much.